हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे दालमा। ये उड़ीसा में बनता है और बहुत ही टेस्टी और इजी होता है। आधा घंटा पहले मैं हाफ कप Toor dal और हाफ कप Chana dal इसको भिगो के रखी थी। अब एक प्रेशर कुकर लेंगे, उसमें वन टेबलस्पून Desi ghee डाल देंगे और 1 टीस्पून जीरा डालेंगे। दो से तीन कटा हुआ हरी मिर्च इसको डाल देंगे और एक इंच अदरक को कूट के लिए हैं, इसको थोड़ा सटे कर लेंगे। अदरक और Desi ghee का स्मेल और टेस्ट बहुत ही ज़बरदस्त आता है। और आप जो भी सब्ज़ी डालना चाहते हैं उसको का, काट के साफ़ करके डाल दीजिए। इधर मैं आलू, बैगन, Beans, Parwal, Kankrol, टमाटर, गाजर ये सब डाली हूँ। आपके पास जो भी सब्ज़ी है आप सब डाल सकते हैं। और जो भिगो के रखी थी दाल उसको अच्छे से साफ़ करके उसको भी डाल देना है और टमाटर डालना है। 1 टीस्पून नमक और स्वाद के अनुसार हाफ टी स्पून Turmeric powder. ये सबको हम मिला लेंगे। एक मिनट के लिए इसको अच्छे से मिला लेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साइड में दिया हुआ बेल आइकन को प्रेस कीजिए और इसे लाइक और सबके साथ शेयर कीजिए। अब हम इसमें पानी ऐड कर लेंगे। यहाँ पे मैं दो कप पानी ऐड की हूँ। आप सब्जी और दाल को क्वांटिटी देख के आप उस हिसाब से पानी ऐड कर सकते हैं। उसको मिला लेने के बाद प्रेशर का कवर लगा देंगे और दो सीटी आने तक हम इसको कुक करेंगे। अभी दो सीटी के बाद गैस रिलीज हो गया। अभी सब हमारा सब्जी और दाल अच्छे से गल गया है। देखिए, अब हम इसको तड़का लगाएँगे। एक पैन लेंगे, उसमें वन टेबलस्पून Oil डालेंगे, दो सूखी मिर्च और थोड़ा सा हींग डाल देंगे और यहाँ पे 1 टीस्पून panch phutan डाल देंगे। ये ज़बरदस्त इसका खुशबू होता है और टेस्ट आता है, अच्छा आता है। आप चाहे तो यहाँ पे प्याज भी डाल सकते हैं। यहाँ पे मैं व्रत वाला डालमा बना रही हूँ, इसीलिए प्याज और लहसुन यूज़ नहीं की हूँ। तड़का को दालमा के ऊपर डाल देंगे और एक से दो मिनट के लिए कुक करेंगे। और इसके ऊपर हम थोड़ा सा कस्तूरी मेथी, भुना हुआ जीरा मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा दालचीनी पाउडर डाल देंगे। इस सबको अच्छे से मिला लेंगे। आप इस तरीके से घर में दालमा बनाइए, ये बहुत ही टेस्टी होता है और जल्दी भी बनता है और बहुत इजी रेसिपी है। आप इसे घर में ट्राई कीजिए। हमारा हो गया है। अब इसके ऊपर हम कुछ कटा हुआ धनिया पत्ता डाल देंगे। देखिए, इसको गरम-गरम आप चावल और रोटी के साथ खाइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए।